तो इस वीडियो में जो हम सीरिया का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Milan vs Verona के बीच। मैच का वेन्यू होगा मिलान, रात में 12:15 AM पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब दोस्तों जो एसी मिलान है ना, ये सीरिया की one of the best side मानी जाती है और वेरोना जो साइड है ये वहाँ की एक प्रॉपर मिड टेबल साइड है। अब मैं अगर आपको इस सीजन का पॉइंट्स टेबल दिखाऊं तो एसी मिलान से तो जैसा एक्सपेक्टेड था वो वैसा ही परफॉर्मेंस कर रहे हैं। अभी वो नंबर सेकंड पोजीशन में सात में से अपने छः मैचेस जीते हैं, एक ड्रॉ है, यानी कि अभी तक स्टार्ट ऑफ द सीजन में एक भी मैच वो अपना नहीं आ रहे हैं। सात में से छः जीते हैं, एक ड्रॉ है, पंद्रह अच्छे गोल मारे हैं, सिर्फ पाँच गोल कंसीड किए और नाइनटीन उनके पॉइंट है। तो प्रॉपर अभी स्टार्टिंग में तो टाइटल रेस में बने हुए हैं और एक टॉप साइड है सीरिया आ की। बात करें हेलस वेरोना की, वो भी अभी मिड टेबल में और ये एक मिड टेबल की साइड ही मानी जाती है। साथ में दो मैच इन्होंने जीते हैं, दो ड्रॉज हैं, तीन हार है और अगर आप देखेंगे ना, इन्होंने भी एसी मिलान के बराबर साथ में पंद्रह गोल मारे हैं, यानी कि ये टीम अटैकिंग वाइज तो बहुत अच्छी है, लेकिन इन्होंने साथ में चौदह गोल भी कंसीड कर दिए हैं, यानी कि जितनी अच्छी ये टीम अटैकिंग वाइज है उतनी ही खराब ये टीम डिफेंसिव वाइज है। वहीं एसी मिलान आप देखेंगे अटैकिंग वाइज भी बेस्ट टीम है और डिफेंसिव वाइज भी बेस्ट टीम है, लेकिन वेरोना अटैकिंग वाइज अच्छी है और इनका डिफेंस बहुत ज़्यादा खराब है। तो एक चीज़ आपको पॉइंट्स टेबल देख के समझ में आ गई होगी। बाकी मैं आपको दोनों की रिसेंट रन ऑफ फिक्सचर्स दिखाता हूँ जो इनकी फॉर्म चल रही है। तो मिलान ने जो अपने लास्ट तीन मैचेस खेले हैं सीरिया में, अगर मैं चैंपियंस लीग मैच हटा दूँ तो उनकी तीन लगातार विक्ट्रीज हैं, टू नील, टू वन और पिछला मैच एक टॉप अटलांटा साइड को थ्री टू से हराया है। वहीं हेलस वेरोना में आप देखेंगे इनके लास्ट तीन मैचेस में लॉस नहीं है, दो लगातार ड्रॉज हैं टू टू थ्री थ्री के और पिछला मैच इन्होंने चार जीरो से जीता है। तो हेलस वेरोना आप देखेंगे ना, मिलान से तो हम एक्सपेक्ट करते हैं कि दो तीन गोल इजीली मार देगी, लेकिन वेरोना ने भी अपने लास्ट तीन मैचेस में आप देखेंगे टोटल मिला के नौ गोल्स मारे हैं। ऑल्दो ये सभी गोल्स कोई बहुत टॉप क्वालिटी साइड के अगेंस्ट नहीं मारे, लेकिन स्टिल इससे बदलते हैं गोल स्कोरिंग वाइज अच्छी है, डिफेंसिव वाइज इनको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है। तो फिलहाल के लिए इस मैच में फेवरेट्स मिलान ही होने वाली है। अपने घर में के लिए होम एडवांटेज भी होगा, स्क्वाड क्वालिटी इनकी काफ़ी अच्छी है एज कंपेयर टू वेरोना, लेकिन अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं ना तो श्योरली कुछ टीम वेरोना फेवर की भी ले जाइएगा। बाकी मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूँ जिससे आपको सिचुएशन और ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। तो नंबर वन फैक्ट है, Verona have failed to win their last seven away matches in Serie A. तो ये भी वेरोना का अवे मैच है और वो अपने पिछले सात अवे मैचेस सीरिया में नहीं जीती है, यानी कि पिछले सात के साथ जो अवे मैचेस हैं या तो उनके ड्रॉज हुए हैं या वो हारे हैं। बात करें दूसरे फैक्ट की, वो है AC Milan are undefeated in their last ten home matches against Verona in all competition. तो ये भी एसी मिलान का होम मैच है और वो अपने पिछले दस जो होम मैचेस उन्होंने वेरोना के अगेंस्ट खेले हैं उसमें अनडिफीटेड है। तो ये दोनों फैक्ट एसी मिलान को फेवर कर रहे हैं। एक तरफ वेरोना जो है अवे जाके कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर पा रही है, मैचेस नहीं जीत पा रही है। दूसरा, एसी मिलान अपने घर में वेरोना के अगेंस्ट अनडिफिटेड है, तो सिचुएशन और ज़्यादा क्लियर हो गई कि क्यों हमें इस मैच में एसी मिलान को फेवरेट करके चलना चाहिए। तो फिलहाल के लिए हाई चांसेस ये भी रहेंगे कि आपके most of the opponent small league में एसी मिलान को फेवर करके अपनी टीम लाने वाले हैं। तो फिलहाल हम प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, पहले हम फेवरेट्स एसी मिलान की बात करेंगे। तो एसी मिलान फेवरेट जरूर है ना, लेकिन इनके कुछ इस मैच में मेन टीम प्लेयर्स स्टार्ट नहीं करने वाले, तो ये बहुत बड़ा लॉस है। सबसे मेन टीम प्लेयर है इनके माइक मैनियान, जो इनके गोलकीपर हैं, ये स्टार्ट नहीं करेंगे। ब्राहिम डिवाज, फ्लोरेंजी, मेसियास, बाकोयाको और हर्नांडिस, ये सभी प्लेयर इस मैच में अनअवेलेबल है। इतने प्लेयर्स अनअवेलेबल है पर स्टिल एसी मिलान के पास इतनी क्वालिटी है कि वो वेरोना को अपने घर में हरा सकती है। तो स्मॉल लीग में हम AC Milan maximum players pick करेंगे, यानी कि सेवन, और अपोनेंट पिक करेंगे, अपोनेंट के पिक करेंगे सिर्फ फोर प्लेयर। तो एसी मिलान के सेकंड चॉइस गोलकीपर टटारू सानू स्टार्ट करेंगे। आई थिंक ये काफ़ी टेस्ट हो सकते हैं क्योंकि ये इनके मेन गोलकीपर नहीं है, तो इनको जो अपोनेंट है वो काफ़ी ऑन टारगेट लेके टेस्ट कर सकता है, क्या भरोसा है एरर कर दे। तो अभी के लिए आप गोलकीपर दोनों में से किसी भी टीम का कंसीडर कर सकते हैं। चार इनके डिफेंडर है कलाब्रिया, टमोरी, कियार और टोरे। अभी के लिए इनके मेन चॉइस लेफ्ट बैक थे थियो हर्नांडेस, जिन्होंने आपको याद होगा कि अभी फ्रांस के लिए नेशंस लीग के सेमीफाइनल में गोल मार के हमें मैच जिताया था, वो अनअवेलेबल है, बहुत बड़ा लॉस है। उनके प्लेस में एक न्यू साइनिंग है इनकी, बाला टोरे करके नाम है इनका, ये एएस मोनाको क्लब से आए हैं, वो स्टार्ट करेंगे। और राइट साइड में क्या है ना, कलाब्रिया दोस्तों अभी इनका डाउटफुल है, मतलब हो सकता है आज मैच स्टार्ट करे, हो सकता है ना करे, क्योंकि इनके कुछ इंजरी रूमर्स में मैं पढ़ रहा था। अभी के लिए अगर ये स्टार्ट करते तो इनके डिफेंस से मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे। बहुत ऑफेंसिव फुल बैक है जो डिफेंसिव वर्क भी करते हैं, असिस्ट पोटेंशियल बहुत अच्छा है। अगर स्टार्ट करते हैं एक लो स्कोरिंग मैच में आप इनको वाइस कैप्टन तक कंसीडर कर सकते हैं। अभी के लिए बालो टोरे जो है दोस्तों ये मेरी सेकंड चॉइस रहेंगे बिकॉज ये फुल बैक है। ऑल्दो मैंने इनका गेम नहीं देखा, ये नए प्लेयर है, यहाँ पे कुछ ज़्यादा इनको मौके भी नहीं मिले, लेकिन आज इनके पास अच्छा मौका है और ये लेफ्ट बैक पोजीशन से डिसेंट डिफेंसिव ऑफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं। पढ़ा इनके बारे में काफ़ी है लेकिन मैच नहीं देखा, लेकिन सुना है कि अच्छे पोटेंशियल है, तो अभी के लिए मेरी सेकंड चॉइस है। थर्ड चॉइस मेरी रहेंगे टोमोरी और लास्ट चॉइस रहेंगे कियार। ऑल्दो टोमोरी कियार दोनों हेडर में अच्छे हैं, लेकिन टोमोरी के डिफेंसिव नंबर्स अच्छे हैं। आपने देखा होगा फॉर्मर चेल्सी प्लेयर है, चेल्सी में भी काफ़ी अच्छा करते थे। अभी के लिए क्या है ना, किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं एसी मिलान को ही करूंगा बिकॉज आप देखिए, बिकॉज जो इनका डिफेंस है ना वो वन ऑफ द बेस्ट है लीग में। ऑल्दो मैंने आपको बताया था कि वेरोना बहुत ज़्यादा गोल्स मार रही है, मतलब पंद्रह गोल वो भी मार चुकी है, लेकिन उन्होंने जो मैक्सिमम गोल्स मारे हैं वो वीक टीम के अगेंस्ट मारे हैं। एसी मिलान के अगेंस्ट उनको इतना ईजी नहीं होगा गोल असिस्ट कर पाना, तो अभी के लिए किसी टीम के यहाँ पे डिफेंडर्स को मैं प्रीफर करूंगा, वो एसी मिलान के रहेंगे। मैं इनका हैवी डिफेंस लेके यहाँ पे चलूंगा और ये पोजीशन भी डोमिनेट कर सकते हैं। तो फिर मैं आपको सजेस्ट करूंगा इन चार में से मिनिमम तीन डिफेंडर तो आप इनके श्योरली पिक कर सकते हैं। तो अभी के लिए इनके दोनों फुल बैक्स और टोमोरी ये मेरी टॉप थ्री चॉइस रहेंगे। किसी एक को ड्रॉप करना है, मे बी मैं केआर को करूंगा, ऑल्दो केआर भी हेडर में अच्छे हैं, लेकिन अब सब तो हम पिक नहीं कर सकते, तो केआर मेरी फोर्थ चॉइस रहने वाले हैं। मिडफील्ड में बेनाशर डिफेंसिव मिडफील्ड रोल में खेलेंगे, उतना गोल असिस्ट नहीं करते, डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं। मे बी इनसे अच्छे ऑप्शन सभी के लिए मिल रहे हैं तो इग्नोर करते हैं। लेकिन फ्रांक कैसी मेरे अकॉर्डिंग इस टीम का one of the best player है। ऑल्दो न्यू सीजन फ्रांक कैसी का उतना अच्छा नहीं गया, लेकिन लास्ट सीजन इस बंदे ने दस गोल मारे थे, दस या चौदह गोल मारे थे। Although maximum time goals penalty वगैरह में मारते थे, लेकिन अभी क्या है ना, पेनाल्टी का कोई इशू नहीं है क्योंकि ओलिवर जीरू भी आ गए टीम में। तो लास्ट टाइम जो एसी मिलान की पेनाल्टी हुई थी वो जीरो ने ली थी, लेकिन अभी भी फिफ्टी फिफ्टी है कैसी और जीरो में जो पेनाल्टी लेगा। लेकिन कैसी ओवरऑल एक बहुत क्वालिटी प्लेयर है जो आपको डिफेंसिव पॉइंट जिसमें पासिंग, टैकलिंग, इंटरसेप्शन आते हैं, साथ ही रैंडम ओपन प्ले से भी गोल असिस्ट करके दे सकते हैं। तो अभी के लिए कैसी तो मैं श्योरली पिक करने वाला हूं, और अगर पेनाल्टी होती है हमारे लिए बोनस होगा। अब बात करते हैं अटैकिंग मिडफील्ड में खेलेंगे माल्दीनी। अब दोस्तों ये डैनियल माल्दीनी इनका नाम है, जो इटली के लीजेंड थे पॉलो माल्दीनी, उनके बेटे हैं। और अभी इनको एक मैच में स्टार्ट मिला था, इन्होंने रैंडम गोल मारा था। ऑल्दो मस्ट पिक नहीं कह रहा हूँ यहाँ पे, मैं रिकमेंड नहीं करूंगा बिकॉज अभी इनका मैंने ज़्यादा गेम भी नहीं देखा और इनको चांसेस मिले हैं, एक में गोल मारा, बाकी दो मैचेस फ्लॉप रहे, तो मैं भी अभी के लिए इनसे अच्छे ऑप्शंस मिल रहे हैं। लेकिन किसी को अगर पंट लेना है आप माल्दीनी पे ले सकते हैं क्योंकि ब्राहिम दियाज बाहर हैं, तो इनके पास अच्छा खासा मौका है अपने आप को प्रूव करने का मैनेजर पे, तो माल्दीनी पे पंट लिया जा सकता है। रेबिच मेरे अकॉर्डिंग इस टीम का one of the best player है, goal assist, chance create, shots on target, हर चीज़ में बंदा केपेबल है। एक गोल दो असिस्ट है, लेकिन ओवरऑल आप गेम प्ले देखेंगे ना, बहुत बार रेबिच गोल मारने के क्लोज हैं, तो रेबिच तो मैं श्योरली पिक करूंगा। एक अच्छा खासा कैप्टन वाइस कैप्टनसी ऑप्शन भी रहने वाला है। और आपको याद होगा लिवरपूल के अगेंस्ट अभी मिलान ने दो तीन वीक पहले चैंपियंस लीग का मैच खेला था, उसमें क्या बेहतरीन परफॉर्मेंस किया था अंटे रेबिच ने। रेबिच मस्ट पिक है। ओलिवर जिरूड फॉर्मर चेल्सी और आर्सेनल प्लेयर, आपको याद ही होगा लास्ट सीजन तक प्रीमियर लीग में खेलते थे, एक प्रूवन गोल स्कोरर है। अभी क्या हुआ, स्टार्टिंग दो तीन मैचेस के लिए उसके बाद इंजर्ड हो गए, लेकिन उन दो तीन मैचेस में जीरू ने दो गोल मार दिए थे, तो जीरू को भी मैं श्योरली पिक करूंगा। और I think Rebic Giroud का कॉम्बिनेशन एक reliable captain vice captaincy combination इस मैच में हो सकता है। दोस्तों सैली मेकर जो है ना प्लेयर अच्छे हैं, लेकिन मेरे को बहुत इनकंसिस्टेंट लगते हैं। असिस्ट पोटेंशियल है इस बंदे के पास, पेस है, लेकिन सैली मेकर का क्या है, एक मैच अच्छा जाता है, अगले दो तीन मैचेस तक ये फ्लॉप रहते हैं। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे स्मॉल लीग में रिकमेंड तो नहीं कर रहा हूँ, लेकिन वही वाली बात है, अगर किसी को पंट लेना है मल्दीनी सैली मेकर जैसे प्लेयर्स पे पंट ले सकते हैं, लेकिन मैं अभी के लिए सैली मेकर को रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। मेरे अकॉर्डिंग मिडफील्ड में कैसी, रेबिच, जीरू ये तीन प्लेयर इंपॉर्टेंट होंगे। इन केस अगर राफेल लियाओ स्टार्ट करते हैं ना, तो ये बंदा भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, आप नाम याद रखिए राफेल लियाओ। अभी इनका टॉप स्कोरर है विद थ्री गोल्स इस सीजन में। अगर लियाओ स्टार्ट करते हैं मे भी हो सकता है मल्दीनी के प्लेस में स्टार्ट कर सकते हैं। बाकी अगर बेनाशर के प्लेस में टोनाली स्टार्ट करते हैं, टोनाली को भी आप कंसीडर कर सकते हैं, सांड्रो टोनाली, वो डिफेंसिव पॉइंट के साथ साथ ना वो बंदा कुछ कुछ कॉर्नर किक, फ्री किक भी लेता है, जिसके एडिट पॉइंट हमें वो दिला सकता है। तो बाकी जो भी स्टार्ट करेगा मैं Telegram में अपडेट कर दूंगा। ये एसी मिलान की प्रोबेबल इलेवन थी। यहाँ से मैंने आपको लगभग सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी और ये इनके अभी तक के इस सीजन के स्टैट हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर रिमाइंड दिला देता हूँ, इस मैच की फाइनल एसएल टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इसके साथ ही यूट्यूब चैनल भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐसी ही फुटबॉल मैचेस के प्रीव्यू वीडियोस इसी यूट्यूब चैनल में मैं पोस्ट करता रहता हूँ। अब हम बात करते हैं वेरोना की, इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे। तो अभी के लिए गोलकीपिंग सिलेक्शन 50-50 आप किसी भी गोलकीपर के साथ जा सकते हैं। Three in the back Dawidowicz, Gunter और मैग्नानी इनके तीन सेंटर बैक है। इसके अलावा फाराहोनी और लाजोविच इनके दो विंग बैक्स हैं। तो अभी के लिए जो इनके तीन सेंटर बैक हैं ये और जो इनके राइट विंग बैक है फेराहोनी, ये चार प्लेयर Dream11 में डिफेंस सेक्शन में लिस्टेड है। लाजोविच मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड है। अभी के लिए इनके डिफेंस में मेरी नंबर वन चॉइस रहेंगे फराहोनी और आई थिंक आपको इनको श्योरली पिक करना चाहिए। ये बहुत अटैकिंग राइट विंग बैक है जो आपको ऑफेंसिव डिफेंसिव दोनों जगह से पॉइंट देगा। इस बंदे के इस सीजन दो गोल और एक असिस्ट है सात मैचेस में as a right wing back होते हुए। तो फेराहोनी को मैं श्योरली रिकमेंड करूंगा। बाकी आपको और किसी के साथ जाना है, गंटर के ठीक ठाक डिफेंसिव इंटरसेप्शन के स्टेट है, और कोई रिकमेंड नहीं करूंगा। फेरोनी को अभी मैं श्योरली रिकमेंड करूंगा क्योंकि मैक्सिमम डिफेंडर हम मिलान से ही पिक करेंगे, तो यहाँ से मेरे अकॉर्डिंग एक डिफेंडर या ज़्यादा से ज़्यादा आप दो डिफेंडर पिक कर सकते हैं। लाजोविच मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड ठीक ठाक प्लेयर है, लेकिन अभी के लिए इनसे अच्छे ऑप्शन मिल रहे हैं। ऑल्दो लास्ट सीजन लाजोविच का अच्छा गया था, इस सीजन अभी तक ठीक ठाक ही गया है। पॉइंट लेना है तभी कंसिडर करना, वैसे मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। वैसा डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, इग्नोर कर सकते हैं। ऑल्दो लास्ट मैच में रैंडम गोल मारा, लेकिन उतना गोल असिस्ट के लिए नहीं जाने जाते। इलिच को मैं श्योरली पिक करूंगा अगर स्टार्ट करते हैं। इस टीम के one of the best creative player हैं, एक गोल है इनका, तीन असिस्ट है और ठीक ठाक डिफेंसिव पॉइंट भी देंगे। तो अगर इलिच स्टार्ट करते हैं ये भी मस्ट पिक रहेंगे। अटैकिंग मिडफील्ड में बराक करके जो प्लेयर है ये इस टीम का मेन प्लेयर है और ये ऑन पेनाल्टीज है, तो बराक भी मस्ट पिक हो जाते हैं। बाकी आप देखिए दो गोल है बराक के, एक असिस्ट है, लेकिन इनके पास अभी पेनाल्टी है। फॉर्म तो उतनी अच्छी नहीं चल रही, ओपन प्ले से उतने गोल असिस्ट नहीं आए, लेकिन पेनाल्टी एडवांटेज है, तो बराक मैं यहाँ पे श्योरली रिकमेंड करूंगा विथ इलिच एंड फेराओनी। अब कपरानी और जोवेंकी सिमियोनी कौन है ना, जो जोवेंकी सिमियोनी है दोस्तों, जो डियागो सिमियोनी नहीं है एटलेटिको मैड्रिड के मैनेजर, उनके बेटे हैं, तो अच्छे स्ट्राइकर हैं और कपरारी भी फॉरवर्ड सेक्शन में लिस्टेड है, ये दोनों प्लेयर। अब इन दोनों में आई थिंक आपको कोई एक पिक करना चाहिए, तो मे बी कपरारी दो गोल दो असिस्ट, सिमियोनी दो गोल दो असिस्ट, दोनों इक्वल लेवल के दोनों के परफॉर्मेंसेस है गोल असिस्ट देखा जाए, लेकिन मैं स्लाइटली कपरारी के साथ जाऊंगा जो विदाउट गोल असिस्ट भी चांस क्रिएट के और ऑन टारगेट इन चीज़ों के अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। ऑल्सो सिमियोनी भी ऑन टारगेट लेते हैं, लेकिन कपरारी बहुत क्रिएटिव है, तो अभी के लिए किसी एक के साथ जाना हो मैं जाऊंगा कपरारी के साथ। यहाँ पे फिफ्टी फिफ्टी कॉल है, आप सिमियोनी के साथ जा सकते हैं, तो ये वाला डिसीजन आपका है। दोनों के दो गोल दो असिस्ट है कपरारी और सिमियोनी के। अब यहाँ पे क्या है ना, कपरारी का मैंने देखा है मोस्ट ऑफ द गेम्स में जल्दी सब्सिट्यूट भी होते हैं, बस इस बात का ध्यान रखना है। तो ये वेरोना की प्रोबेबल इलेवन है। यहाँ से भी मैंने आपको लगभग सभी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में बता दिया और ये इनके इस सीजन के स्टैट है। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं जा रहा हूँ एक टू वन या एक टू नील मिलान विक्ट्री के साथ। ऑल्दो यहाँ पे वेरोना मिलान को हराने में केपेबल है, लेकिन मैं यहाँ पे मिलान को बैक कर रहा हूँ। तो फिलहाल जो मेरी डेमो रफ टीम है, गोलकीपर मैंने क्या किया ना, अपोनेंट के नहीं लिए, मैंने मिलान के ही गोलकीपर लिए क्योंकि आई थिंक इनके सेकंड चॉइस गोलकीपर है, ज़्यादा टेस्ट हो सकते हैं। इनके तीन डिफेंडर लिए टमोरी, कलाब्रिया, टोरे और यहाँ से फेराओनी ले लिया जो इनके राइट विंग बैक होते हुए गोल असिस्ट करते हैं। बाकी बराक, इलिच और कपराली लिया, आप इनके प्लेस में सिमियोनी ले सकते हैं, अभी अभी बताया। बाकी यहाँ से मैंने जीरू, रेबिक और कैसी लिया। अब कैप्टन वाइस कैप्टन से आपको लग रहा मिलान जीतेगी, जीरू रेबिक का कॉम्बिनेशन सेफ रहेगा। अगर आपको लग रहा अपोनेंट मारेगी, आप मे बी बराक, कपराली जैसे प्लेयर पे कैप्टन वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है, जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी Telegram Channel में अपडेट हो जाएगी, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर ज्वाइन कर लीजिए।